Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन 16। इसमें दो पार्ट्स हैं, तो चलिए फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं, उसके बाद करेंगे सेकेंड पार्ट। सॉल्यूशन देखिए यहाँ पर बोला है कि under root 59.29 minus under root 5.29 whole upon under root 59.29 plus under root 5.29। तो क्या करना है कि यहाँ पर हम five fifty nine, fifty nine point two nine का हम निकाल लेंगे Square root और 5.29 का भी निकाल लेंगे Square root, फिर यहाँ पुट कर देंगे पूरे इस एक्सप्रेशन में, तो हमारा ये सिंप्लीफाई हो जाएगा। माइनस करके फिर डिवाइड कर देंगे, आसानी से आ जाएगा कुछ। चलिए देखते हैं पहले। तो वी हैव, हमारे पास है ये, इसको फिर से लिख लेंगे एक बार। तो 59.29 minus square root of 5.29 whole upon square root of 59.29 plus square root of 5.29। तो चलिए पहले निकालते हैं हम 59.29 का Square root. तो यहाँ पर यदि Square root निकालेंगे तो यहाँ पर बनाएंगे और ये पेयर बन जाएगा। 59 में ले जाना होगा तो सेवन सेवन या फोर्टी नाइन चला जाएगा, क्योंकि 6 से ले जाएंगे तो नहीं जा पाएगा, तो सो सेवन से ले जाएंगे हम। सेवन सेवन या फोर्टी नाइन, आपको बचेगा 1 0। अब डेसिमल के राइट साइड वाला हम डेसिमल यहाँ उतारेंगे, तो पहली बार 7 से गया था, अब उसको से डेसिमल लगा देंगे, क्योंकि अब डेसिमल के बाद वाला हम यहाँ पर पीरियड उतार रहे हैं यहाँ पर, तो ये हो जाएगा 14 और ये हो जाएगा 1029। अब यहाँ पर जो है हमें ले जाना पड़ेगा 3 से या फिर 7 से, आई थिंक 7 से ले जाना पड़ेगा डेफिनेटली। तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का 9 हो जाएगा, 4 carry over and seven four जा twenty eight and four thirty, thirty two, thirty two का two and three carry over and seven seven and three ten, means this cancel out, means seven point seven आएगा आपका आंसर। ओके, अब हमें करना पड़ेगा 5.29 का फैक्टराइजेशन। चलिए कर लेते हैं इसको भी। यहाँ पर बनेगा और ये नहीं बनेगा, कोई बात नहीं है। अब 2 से ले जाएंगे हम यहाँ से, टू टू जा फोर, वन बचेगा और डेसिमल के राइट साइड में निकालना है, इसलिए 2 पॉइंट समथिंग आएगा। तो 29 हम यहाँ पे उतार लेते हैं और ये ऐड कर लेते हैं, 4 आ जाएगा। अब यहाँ पर 3 से आराम से चला जाएगा, 3 थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, कैंसिल आउट हो गया। अब दूसरी बार गया था 3 से, मतलब 2.3 आएगा। तो यहाँ पे वैल्यूज बस पुट कर लेंगे, तो इज इक्वल टू, यहाँ पे देखिए अंडर रूट 59.29 का वैल्यू क्या होगा, 7.7 रख देंगे, 7.7 माइनस 5.29 की वैल्यू है 2.3, तो रख लेंगे 2.3 होल अपान 7.7 माइनस, प्लस यहाँ पर है, प्लस है 5.29 का यही 2.3 ही आएगा। और यहाँ पर माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, seven minus four, seven minus three क्या मिलेगा, 4 मिलेगा, point seven minus two, seven में से यदि टू माइनस करेंगे तो मिलेगा 5, ओके, अब यहाँ माइनस करेंगे तो मिलेगा हमें, सॉरी ऐड करना है, सेवन थ्री टेन हो जाएगा, टेन का zero point one carry over and seven two nine one ten means ten मिल जाएगा। मतलब कि ये आ जाएगा आपका five point four upon ten. तो टेन से डिवाइड यदि करेंगे तो क्या होगा कि डेसिमल पॉइंट और लेफ्ट साइड में एक पोजीशन और आएगा, मीन्स ये आ जाएगा zero point five four. This is your answer for this, means zero point five four is simplification, simplified version of this expression. Okay, this is your answer by the way. अब इसी का सेकेंड पार्ट है, उसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम इरेज कर देते हैं, यदि आपको नोट करना है तो आप वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हैं। Okay, now the second part we have, हमारे पास है ये zero point two three zero four plus square root of zero point one seven six four whole upon square root of zero point two three zero four plus sorry minus, यहाँ पर माइनस है, under root zero point one seven six four. तो हम दोनों का पहले निकाल लेते हैं Square root, तो zero point two three zero four का हो जाएगा, यहाँ पर बनेगा ये बनेगा, तो जीरो पॉइंट है यहाँ पर तो जीरो पॉइंट लगा देंगे पहले से, और मतलब कि जीरो पॉइंट रहेगा ना तो हमेशा जीरो पॉइंट लगा दीजिए आप आराम से, आंसर में यही आएगा। उसके बाद ट्वेंटी थ्री में ले जाएंगे हम, तो ट्वेंटी थ्री में ले जाएंगे तो आपका फोर से चला जाएगा, फोर फोर या सिक्सटीन, तो मिलेगा आपको four three seven seven zero four, यहाँ पर एट हो जाएगा। अब यहाँ से सेवन से, सेवन से नहीं जा पाएगा, सिक्स जाएगा, अच्छा सिक्स से भी नहीं जाएगा, ये एट से जाएगा आई थिंक, यस एट से चला जाना चाहिए। एट एट सिक्सटी फोर का four, six carry over and eight eight sixty four and sixty four and six seventy definitely, मतलब कि जीरो पॉइंट फोर एट आएगा एक्चुअली। ओके, अब निकालते हैं हम zero point one seven six four का, तो यहाँ पर फिर बनाना पड़ेगा, यहाँ बन गया, ये बन गया, और यहाँ पर आ जाएगा पहले जीरो पॉइंट सेवनटीन मिल जाएंगे तो फोर से जाएगा, फोर फोर जा सिक्स, फोर फोर जा सिक्सटीन और वन बचेगा और सिक्सटी फोर हम यहाँ पे उतार लेंगे, फोर फोर एट हो जाएगा। अब यहाँ पर जाएगा आपका टू से, टू टू जा फोर एंड टू एट जा सिक्सटीन, कैंसिल आउट हो गया। मीन्स हमारा आ गया zero point four and two, zero point four two. तो हम यहाँ पे पुट कर लेंगे वैल्यूज को। देखिए इसका जो Square root होगा वो जीरो पॉइंट फोर एट होगा, तो लिख देंगे यहाँ पर जीरो पॉइंट फोर एट प्लस करना है zero point four two whole upon, यहाँ पर जीरो पॉइंट फोर एट माइनस करना है इसमें से, मतलब जीरो पॉइंट फोर टू में से। सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए ऐड कर लीजिए, एट और टू ऐड करेंगे मिलेगा टेन, टेन का zero, one carry over, four four eight और one nine, mean zero point nine zero मिलेगा। और यहाँ पर माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको सिक्स, एट में से टू माइनस करेंगे और ये जीरो मिल जाएगा, means zero point zero, zero point zero six मिलेगा यहाँ पर। और दोनों में यदि हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में, तो आपको मिल जाएगा नाइन्टी अपान सिक्स, राइट। और सिक्स का टेबल पढ़ेंगे तो सिक्स वन जा सिक्स और यहाँ मिलेगा सिक्स वन जा सिक्स, थर्टी हो जाएगा, सिक्स फाइव जा थर्टी, मीन्स ये फाइनली मिलेगा fifteen. Means fifteen is the simplified version, fifteen is simplified version of this expression. This is your second answer for the second part. Okay, thank you so much for watching, bye.